में से जो हमारा 12 चप्टर है Algebraic Expression इसको हम स्टार्ट करेंगे और First Exercise जो है उसको Complete करेंगे First Question है बच्चो इसका Get the Algebraic Expression in the following cases Using Variables, Constant and Arthematic Operations क्या करना हमें Algebraic Expression बनाने हैं इन Statements से अब यहाँ पर कुछ Terms दी गई है उसको देखते हैं क्या है देखें बच्चो Constant Term तो होती है जो हमारे Numerical Values है जैसे 1, 2, 3, 4, 5 मतलब यह सारे Numerical इनको हम बोलते हैं Constant जिनकी Value Fix है अगर यह हमने 4 लिख दिया तो इसका मतलब 4 ही है इसका मतलब 5 नहीं है ठीक है Constant जिसकी Value ना बदले उसको Constant बोलते है Variable होता है जिसकी जगापे कुछ भी आ सकता जैसे X ले लिया, Y ले लिया तो X की Value किसी Expression में तो 5 आजेगी किसी में 6 आजेगी, किसी में 10 आजेगी तो कोई Fix नहीं है ठीक है इस तरह से ऐसे ही Y की Value भी कुछ भी आ सकते है तो इनको ABC वाले जो भी आपकी Words हम लिखेंगे उनको हम बोलते है Variables जिनकी Value चेंज होती रहती है Vari करती रहती है Arthematic Operation होते है हमारे 4 Plus, Minus, Multiply And Divide ठीक है यह Arthematic Operation होगे तो मतलब इन तीनों का यूज़ करके हमें Algebraic Expression बनाने है तो First है बच्चो हमारा है Of, Z, From, Y Subtract वाले Question में हमेशा From आता है और From के जो बाद होता है जैसे From के बाद भी Y है तो Y में से इसका मतलब क्या हिंदी Y में से Z को घटाओ ठीक है तो Y में से Z को घटाना है तो बच्चो First का First Question का First Part का Answer क्या बनेगा आपका Y-Z ठीक है इस तरह से ऐसे ही Second Part जो है Second Part देखते हैं बच्चो Second Part में है One Half इसका मतलब One Half का मतलब One By Two Of The Sum Of The Sum Sum का मतलब Plus Of Numbers X and Y तो इधर से Start करते हैं X और Y इनका Sum तो यहां लिखेंगे X Plus Y Sum का मतलब Plus X Plus Y इनका Sum And क्या करना है One By One Half तो One By Two Of का मिनिग मल्टिप्लाई तो इस तरह से इस कांसर बनेगा One By Two Of Sum of X and Y ठीक है थार्ड पार देखते हैं बच्चो थार्ड बाले में देखो The Numbers Number Z Multiplied by itself मतलब Z को Z से ही Multiply करना है तो वैसे तो बनेगा Z Multiply Z लेकिन आप इसको Z Square भी लिख सकते हो ठीक है Next बच्चो Fourth पार One Fourth इस तरह से जो आती है न Statement One Fourth Two Third Two Fifth इस तरह से तो इसका जो First होता है One है तो ये उपर आता है और ये Divide में मतलब ये Numerator ये Denominator One Fourth है Four of the product of numbers P and Q तो P और Q की Multiply और उनका of of meaning One by Four तो इसको हम लिख सकते है One by Four P Q या फिर ऐसे भी लिख सकते है आप इसको P Q Divide by Four ठीक है तो इन में से कोई भी expression आपने है तो वो सही है Next करते है Fifth Part Numbers X and Y Both Squared and Added X और Y दोनों नमबर को Square किया जाता है दोनों का Square किया जाता है and Added फिर उनको Plus कर दी जाता है तो X का Square इस तरह से होगा फिर Y का Square इस तरह से होगा दोनों को Add करना है मतलब Plus कर देना है तो यह इसका Answer आ गया फिर Next बच्चों देखो Sixth Part Sixth में है करना है three times the product of m and n किसकी प्रोड़क्ट m और n की प्रोड़क्ट अब इसको simplify कर देते हैं थोड़ा साथ 3 की इन तीनों के साथ multiply है तो 3 m n हो जाएगा प्लस 5 हो जाएगा ठीक है है न सिंपल इसी तरह से next बचो आपका पार्ट है सेवन्थ पार्ड सेवन्थ पार्ड में देखें बचो product of numbers y और z subtracted from from के बाग क्या है 10 तो 10 में से इन दोनों के product को माइनस करना है तो y z को माइनस कर देंगे ठीक है इस तरह से next बचो देखें एट पार्ड एट वाले में है sum of numbers a and b subtracted from their product क्या मतलब है इसका sum of numbers a and b a plus b हो जाएगा subtracted from their product इनकी इन ही की गुना a b a multiply b इस में से subtract करना है क्या subtract करना है इनका sum a plus b ठीक है तो इतना लिख दीजिए या फिर bracket हटाएंगे तो sign change हो जाते हैं तो या जगा a b minus a minus b इस तरह से लिखो या इस तरह से लिखो दोनों ही answer आपके सही है next करते है second, second में देखो बचो identify the terms and their factors in the following expressions नीचे जो भी expression हमें दिये गए हैं उसमें हमें terms को और factors को पहचानना है terms क्या होती है जैसे example के लिए यह हमारे पास यह लेते हैं y minus y q अब इसमें term क्या होती है बचो यहां से आपने इस तरह से start करना है चलना जहां पर plus या minus आजए वहीं पर statement अलग हो जाती है इसको हम term कहते हैं एक term तो है इसमें y और एक term है next आगे कोई plus minus नहीं है तो यहां कहते हैं दूसरी term है minus y q ठीक है दो term है इसको बोलते हैं term factor होते हैं इनके आगे अगे इसका कोई factor नहीं बनेगा इसके बनेगे क्या बनेगे इसके factor क्या बनेगे minus 1 और y y y क्योंकि 3 y को multiply किया गया है minus 1 के साथ ठीक है तो यह terms और factor हमें identify करने हैं लेकिन कैसे करने हैं simple नहीं show the terms and factors by tree diagram tree diagram से हमें इनको represent करना है tree diagram में कुछ चीज़ें आपने याद रखने हैं बच्चो साथ की साथ मैं करूँगो सबसे पहले सबसे उपर होता है expression expression meaning जो हमें given statement है फिर आपने dark line से दोनों terms को अलग अलग लिखना होता है dark line से ठीक है इधर से first term क्या जाएगी x second term हो जाएगी minus 3 ठीक है आगे इनके कोई factor नहीं बनेंगे तो ये ऐसे के ऐसे ही रहेगा ठीक है अब b part करते हैं इसका ये a part था b part करते हैं b वाले में है देखो बचो 1 plus x तो expression लिखेंगे सबसे पहले 1 plus x plus x square अब आपको क्या करना है इनके तीन terms है इसमें तो तीन dark line आपने लेनी है ठीक है इस तरह से यहाँ पर first पर आजएगी first term 1 है second है x plus लगाने की जुरूरत नहीं होती है लेकिन minus हो तो लगाना है और x square है plus लगा भी दोगी तो कोई दिकर नहीं है ठीक है अब इसका कोई factor नहीं है इसका कोई factor नहीं लेकिन इसके factor है क्योंकि 2x को multiply किया गया है तो य यहां dotted line ले जाती है factors को दिखाने के लिए dotted line x और x ठीक है यह होता है expression यहां आती है terms और अगर factor है तो यहां आते है factors ठीक है next करते हैं c वाला पार्ट जो हमने example यह था तो इसका expression है बचो y minus y cube ठीक है यहीं इसका expression है तो अब हम क्या करेंगे इसकी dark line लेते हैं इस तरह से तो यह first time आज़ेगी y और second आज़ेगी minus y cube ठीक है अब हम क्या करेंगे अब हम अगर चाहें तो इसको जो है factorize कर सकते हैं तो 1,2,3 इस तरह से dotted आपने lines जो हैं वो लेनी है minus 1 को चाहें तो अलग लिख दें ठीक है नहीं तो आप minus y लिख सकते हो फिर y और फिर y ठीक है तो ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है next करते हैं यह हमारा हो गया expression यहां से हम terms को अलग करते हैं पहले terms हो जाएंगी 5xy square और plus 7x square y अब यहां से factors देखो कितने मनेंगे 1,2 और 2y हैं तो 4 हो जाएंगे total तो 1 first आजएगा आपका 5 ठीक है फिर second factor हो जाएगा x फिर third factor हो जाएगा y और fourth factor भी y ठीक है इस तरह से फिर next वाले में बच्चो देखो first factor हो जाएगा इसका seven second factor कितना हो जाएगा x third factor भी x और fourth factor y इस तरह से ठीक है next करते हैं इसमें बच्चो देखो three terms हैं हमारे पास तो first second और third ठीक है तो यह हो जाएगा minus a भी फिर second हो जाएगे 2b square और third हो जाए जाएगे minus 3a square ठीक है अब इसके factor क्या बनेंगे बच्चो इसके बनेंगे minus one क्योंकि counting वाले कोई number नहीं है फिर a और फिर बनेगा b इसके factors क्या बनेंगे बच्चो टू फिर b और फिर b क्योंकि b square है तो दो बार बी है यहाँ पर क्या बनेंगे बच्चो माइनस 3 क्योंकि इस बार माइनस के साथ काउंटिंग वाला नंबर है तो माइनस त्री हम लगा सकते हैं माइनस वान लेने की जुरूरत नहीं है और यहां पर ए तो यह का फेक्टर ट्री डायग्राम बन गया नेक्स्ट करते हैं देखो फुचो सेकेंड में है अइडेंटिफाइट टर्म्स ए दिया है कि ए पार्ट के लिए एक्सप्रेशन उसका यहां पर लिखेंगे फिर लिखेंगे टर्म्स और फिर फेक्टर इससे हमारा काम जो है और जदा असान और वेल और्ग्नाइजड हो जाएगा तो फरस्ट एक्स प्लस फाइब इसी तरह से मैं सारे एक्सप्रेशन एक तो आएगी माइनस 4X फिर कॉमा लगा के लिखना है अपने सेकेंड आएगी प्लस 5 तो प्लस लिखने के जूट नहीं है 5 लिख दीजिए ठीक है आप फेक्टर फरस्ट के फेक्टर बनेंगे बिल्कुल बनेंगे कौन कौन से बनेंगे माइनस 4 और बनेगा कॉमा लगा के एक्स ठीक है और 5 का 5 ही रहेगा तो 5 को as it is आपने लिख देना है ऐसे जो है mixing भी होते है तो या फिर हम यहाँ पर लाइन यूज कर लेते हैं ठीक है या फिर इसको आप उपर नीचे लिखो या फिर इस तरह से लाइन यूज कर दो 4X के तो ये बनगे और 5 वाले के इस तर और को मा लगा के X फिर ये लाइन लगा देंगे बीच में सेकेंड जो है हमारा 5Y तो यहां लिख देंगे हम 5, Y सिंपल है नेक्स वाले में देखो 5Y फिर यहां पर 3Y स्क्वेर तो 5Y के तो बन जाएंगे 5, Y और 3Y स्क्वेर के बनेंगे 3, Y, Y ठीक है क्योंके Y स्क्वेर थ नेक्स वाले में देखो एक टर्म हो जाएगी XY और सेकिंड टर्म हो जाएगी 2X स्क्वेर Y स्क्वेर ठीक है तो फिरस्ट वाले के तो बन जाएंगे आपके X, Y नेक्स के क्या बनेंगे 2 बनेगा फिर X फिर X और फिर Y फिर Y यह कोलम आपने थोड़े बड़े रखने हैं ज Q और Q के फैक्टर Q रहेगा नेक्स वाले में 3 टर्म हैं तो तीनों को अलग अलग लिखना है 1.2AB नेक्स हो जाएगी माइनस 2.4B नेक्स हो जाएगी प्लस 3.6A ठीक है अब इनको अलग अलग लिखते हैं फिरस्ट टर्म के फैक्टर अबनाते हैं पहले यह बन जाएंगे वाले के बच्चों आपके 1.2,a,b next वाले के बच्चों बन जाएंगे minus 2.4,b next वाले के बन जाएंगे आपके plus 3.6,a ठीक है इस तरह से next वाले में है terms 3 by 4x और second term बनेगी हमारे 1 by 4 first वाले के factor बन जाएंगे 3 by 4,x second वाला का same यही factor as it is आ जाएगा last question भी same इससे तरीके से कर दिने आपने 0.1 P square first हो जाएगा second factor हो जाएगा 0.2 Q square ठीक है तो यहाँ पर हम लिखेंगे 0.1, P, P next वाले में हो जाएगा 0.2, Q, Q ठीक है इस तरह से आपका यह second part जो है complete हो जाएगा next करते हैं, third में है बचो identify numerical coefficient of terms other than constant numerical coefficient जो है in the following expression हम ही क्या करना है coefficients को अलग करना है terms के coefficient को फिर से वैसे ही table बनाएंगे expression terms and coefficient लिखेंगे अब factors नहीं लिखेंगे तो मैं त्यार कर देता हूँ इसको इस तरह से बचो यह outline त्यार हो जाएगी इसकी, अब हम first हमारी statement लिखते हैं, first statement है यहाँ पर हम number लिखेंगे और यहाँ पर expression तो expression क्या है, five minus three t square अब terms को उपर नीचे लिखते हैं first question मैंने lining पहले लगा दी थी, इसलिए हमने slash लगाया था, तो एक term तो हो जागी हमारी five, दूसरी हो जागी minus three t square ठीक है, अब इसमें coefficient बचो यही होता है, जो constant हम होते हैं, वही coefficient होता है और minus three t square में variable term है t square, तो इसका coefficient बनेगा minus three अब होना तो बचो इस तरह से चाहिए, लेकिन जो हमारी statement अगर हम ध्यान दें उपर तो bracket में एक instruction दी गई थी other than constant, मतलब जो सिरफ constant वाली term है, उनका coefficient आपने नहीं लिखना है, तो ये तो थी constant term five और five, तो इस case में आपने इन चीजों को जो है वो नहीं लिखना है, सिरफ variable वाली terms को लिखना है, ठीक है, वैसे तो क्या था expression के साथ ये सारी terms आती है, लेकिन हमें सिरफ coefficient उनका देना है, जिनके साथ variable है, other than constant सिरफ constant नहीं है, तो आगे क्या करेंगे हम next वाले में इनको लिखने की ज़ूरत ही नहीं है, सिधा हम variable वाली terms ही लेते हैं, ठीक है ये first complete होता है, तो यहाँ पर हम line लगा देते हैं, अब लिखते हैं second वाले में देखो, second expression है one plus t plus t square plus t cube, अब इसमें variable वाली terms कौन से हैं, सिरफ ये तीन, तो इन तीनों को लिखेंगे first लिखेंगे t, second t square, और third t cube अब जिसके साथ, जिस variable के आगे कुछ नहीं होता है, तो वहाँ constant term कौन से होती है, one, तो यहाँ पर हम लेंगे one, इसका भी coefficient one, इसका भी coefficient one, तो इसको हम जो है, line लगा के split कर देते हैं, फिर next बच्चवा जाएगा third पर ठीके, third वाले में देखो third वाला जो है, हमारा, उसमें है, x plus 2xy plus 3y, ठीके, यही है अब इसको अलग-लग लिखते हैं, यहाँ पर हो जाएगा first में, x, फिर हो जाएगा 2xy, फिर हो जाएगा 3y, अब इसका coefficient one, इसमें variable है x और y, coefficient हो जाएगा two, इसमें है variable y, तो coefficient हो जाएगा three, ठीके, फिर next करते है next बच्च मैंने expression लिख दी हैं यहाँ पर ताकि time ज़्यादा consume ना हो next expression है hundred m plus thousand n तो इसकी terms क्या बनेगी hundred m plus thousand n तो coefficient क्या बनेगा, first बच्च क्या बनेगा hundred, next बच्च क्या बनेगा thousand, ठीके, ऐसे ही next fifth part में देखो बच्चो, यह expression था, तो term अलग-अलग करती हमने, first बच्च में कुछ भी coefficient नहीं है, तो one है और minus है, तो इसलिए minus one है यहाँ पर है seven, इसका coefficient बच्चो क्या बनेगा, a का 1.2 और b का 0.8 next बच्च में है r square r square का coefficient बनेगा 3.14, ठीके, यह की single term है next बच्चो, आपने यहाँ भी plus है, तो bracket को हटाना है, two की multiply अंदर दोनों के साथ होगी, तो यह बनेगा 2L plus 2B, ठीके, तो दोनों का coefficient 2L और 2B, L का भी coefficient 2 और B का भी coefficient 2, ऐसे ही last part है इसका बच्चो, इसमे first बच्चो बच्चो 0.1 और second बच्चो 0.01 ठीके, तो इस तरह से बच्चो हमारा third part complete होता है, इस वीडियो में हम three तक ही करेंगे, क्योंकि मैं अच्छे से आपको explain करता हूं बच्चो, तो उसमें time ज्यादा consume होता है तो next जो हमारे parts है, वो आपको part 2 इस वीडियो का हमने बनाया हुआ है, हमारे चनल पर available है, वो आप देख सकते हैं और अगर बच्चो आपने अभी तक हमारे चनल को subscribe नहीं किया है, तो subscribe करना ना भूलें, धन्यमाद